नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 14 नवंबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। आज है बाल दिवस, जानिए महत्व और इतिहास। बिहार में नवनियुक्त शिक्षकों के लिए नया फरमान जारी। नेशनल गेम्स में मेडल जीतने वाले हुए सम्मानित, मिलेगी सरकारी नौकरी। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत पाए इतने रुपए। इंग्लैंड के पूर्व कप्तान नासिर हुसैन ने भारतीय गेंदबाजों के किए तारीफ। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। रेलवे में अप्रेंटिसशिप पदों पर निकली भर्ती। रेलवे रिक्रूटमेंट सेल की ओर से ईस्ट सेंट्रल रेलवे में अप्रेंटिसशिप के 1832 पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह ईस्ट सेंट्रल रेलवे की official portal A C T A P P T dot R R C E C R dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख 9 दिसंबर 2023 शाम 5 बजे तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से मैट्रिक 10वीं के साथ संबंधित ट्रेड में आईटीआई सर्टिफिकेट प्राप्त किया होना अनिवार्य है। अभ्यर्थी की अधिकतम आयु 24 वर्ष और न्यूनतम आयु 15 वर्ष होनी चाहिए। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देख ले। आज है बाल दिवस, जानिए महत्व और इतिहास। आज यानी कि 14 नवंबर को हर साल पूरे देश भर में बाल दिवस मनाया जाता है। बता दें कि आज के दिन को भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्मदिन पर सेलिब्रेट किया जाता है। मालूम हो कि बच्चों से चाचा नेहरू के प्यार को देखकर ही 14 नवंबर को दिन बाल दिवस के रूप में मनाने का फैसला लिया गया। संसद में सर्वसम्मति से 14 नवंबर के दिन को बाल दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई। तब से इस दिन को मनाने की शुरुआत कर दी गई। प्रधानमंत्री के रूप में नेहरू जी देश में एक ऐसा माहौल बनाना चाहते थे जिसमें बच्चों और उनके कल्याण पर ध्यान दिया जाता हो। इसलिए इस दिन को बच्चों के अधिकारों, उनकी देखभाल करने और उनको अच्छी शिक्षा देने के साथ ही लोगों को इस बारे में जानकारी देना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। संयुक्त राष्ट्र महासभा की ओर से दुनिया भर में बाल दिवस 20 नवंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। भारत में भी पहले यह दिन 20 नवंबर को ही मनाया जाता था, लेकिन 1964 के बाद से पंडित नेहरू के जन्मदिन के उपलक्ष्य में इस दिन को 14 नवंबर 2023 को मनाया जाने लगा। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे नेपाली छावनी मंदिर के बारे में। नेपाली छावनी मंदिर कोन्हरा घाट के समीप स्थित है। यह एक नेपाली सेनाधिकारी मातबर सिंह थापा द्वारा 18वीं सदी में पैगोडा शैली में निर्मित करवाया गया था। यह अद्वितीय मंदिर नेपाली वास्तुकला का अद्भुत उदाहरण है। काष्ठ फलकों पर बने प्रणय दृश्य का अधिकांश भाग अब नष्टप्राय है या चोरी हो गया है। कला प्रेमियों के अलावा शिव भक्तों के बीच इस मंदिर की बड़ी प्रतिष्ठा है। इस मंदिर में काम कला का व्यापक चित्रण भी है। मंदिर में लगे लकड़ी के खंभों पर काम कला के अलग अलग आसनों का चित्रण है। यही कारण है कि इसे बिहार का खजुराहो कहा जाता है। यह मंदिर बिहार सरकार द्वारा एक संरक्षित धरोहर भी है।
इस मंदिर को देखने कभी दूर दूर से पर्यटक आया करते थे, लेकिन देखरेख और सरकार की उदासीनता की वजह से आज यह धरोहर नष्ट होता जा रहा है। तीन तल्लों में निर्मित मंदिर के मध्य कोने के चारों किनारों पर कलात्मक काष्ठ स्तंभ है, जिनमें युगल प्रतिमाएं रोचकता लिए हुए हैं। मंदिर के निर्माण में ईंट, लौह स्तंभ, पत्थरों की चट्टानें, लकड़ियों की पट्टियों का भरपूर इस्तेमाल हुआ है। मंदिर के गर्भगृह में लाल बलुई पत्थर का शिवलिंग विद्यमान है। बिहार में नवनियुक्त शिक्षकों के लिए नया फरमान जारी। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की गई परीक्षा से चयनित हुई नवनियुक्त शिक्षकों को इन दिनों ट्रेनिंग मिल रही है, लेकिन इसी बीच बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा इन नवनियुक्त शिक्षकों को लेकर एक नया फरमान जारी कर दिया गया है, जिसके तहत कहा गया है कि कोई भी नवनियुक्त शिक्षक एक साथ दो नौकरी नहीं कर सकते हैं। इस बात की जानकारी विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिलों को बीईओ और हेडमास्टर को दे दी गई है। उन्होंने कहा कि इसकी अच्छी तरह से जाँच की जाए। यह नौकरी वन रिजल्ट वन जॉब के तहत दी गई है, यानी कि अगर कोई ऐसे अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में सफल हुए हैं और नियुक्ति पत्र पाए हैं और वे पहले से किसी नौकरी का लाभ पा रहे हैं तो उन्हें पहले अपनी नौकरी से इस्तीफा देना होगा, उसके बाद ही वो सरकार में शिक्षक की नौकरी कर सकेंगे। ऐसे में इसकी जांच बीईओ के द्वारा नवनियुक्त शिक्षकों का त्याग पत्र, विरमण पत्र और अनापत्ति प्रमाण पत्र जमा कर करें, इसके बाद ही उन्हें ज्वाइन कराया जाए। छठ पर इन राज्यों से चलेगी स्पेशल ट्रेनें। लोक आस्था महापर्व के शुरू होने में अब कुछ ही दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में रेलवे प्रशासन की ओर से छठ महापर्व को ध्यान में रखते हुए कई स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है, जिसमें गाड़ी संख्या शून्य तीन एक तीन तीन और शून्य तीन एक तीन चार कोलकाता patna कोलकाता छठ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य आठ सात नौ तीन और शून्य आठ सात नौ चार दुर्ग patna दुर्ग छठ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य सात शून्य शून्य तीन और शून्य सात शून्य शून्य चार हैदराबाद patna हैदराबाद छठ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य एक एक शून्य पाँच और शून्य एक एक शून्य छः पुणे दानापुर पुणे सुपरफास्ट स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य एक चार चार नौ और शून्य एक चार पाँच शून्य Pune Danapur Pune superfast special, गाड़ी संख्या शून्य नौ एक आठ सात और शून्य नौ एक आठ आठ उधना दानापुर उधना अनारक्षित स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य चार तीन दो चार और शून्य चार तीन दो तीन योगनगरी ऋषिकेश muzaffarpur योगनगरी ऋषिकेश फेस्टिवल स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य तीन शून्य चार पाँच और शून्य तीन शून्य चार छः हावड़ा रक्सौल हावड़ा छठ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य सात शून्य शून्य एक और शून्य सात शून्य शून्य दो सिकंदराबाद रक्सौल सिकंदराबाद जनसाधारण छठ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य आठ एक शून्य पाँच और शून्य आठ एक शून्य छः रांची जयनगर रांची छठ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य पाँच नौ सात चार और शून्य पाँच नौ सात तीन न्यू तीन सुकिया madhubani न्यू तीन सुकिया फेस्टिवल स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य आठ एक आठ तीन और शून्य आठ एक आठ चार शालीमार sitamarhi शालीमार छठ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य आठ एक आठ एक शून्य आठ एक आठ दो टाटा छपरा टाटा छठ स्पेशल, गाड़ी संख्या शून्य चार पाँच तीन चार और शून्य चार पाँच तीन तीन सरहिंद saharsa अम्बाला कैंट फेस्टिवल आरक्षित स्पेशल और गाड़ी संख्या शून्य चार पाँच तीन छः और शून्य चार पाँच तीन पाँच चंडीगढ़ katihar चंडीगढ़ फेस्टिवल आरक्षित स्पेशल ट्रेन शामिल है।
चौदह या पंद्रह नवंबर जाने कब है भाई दूज। दिवाली खत्म हो चुकी है और अब लोगों के मन में यह सवाल उठने लगा है कि भाई बहन का प्यार वाला त्योहार भैया दूज कब मनाया जाएगा। तो बता दें कि शास्त्रों के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि जिस दिन दोपहर के समय पड़ती है उसी दिन भाई दूज का त्योहार मनाया जाता है, जिसे बिहार में कई लोग भरदुतिया के नाम से भी जानते हैं। मालूम हो कि इस बार दो दिनों तक भैया दूज मनाया जाने वाला है। चूंकि इस बार द्वितीय तिथि चौदह नवंबर को यानी कि आज दोपहर दो बजकर छब्बीस मिनट पर शुरू होगी, जो पंद्रह नवंबर यानी कि कल एक बजकर सैतालीस मिनट तक चलेगी। ऐसे में इस बार यह दो दिनों तक मनाया जाएगा। लेकिन अब यह सवाल उठता है कि भाई के ललाट पर टीका कब करे, तो मुहूर्त के अनुसार आप ये आज यानी कि चौदह नवंबर को और पंद्रह नवंबर को दोपहर एक बजकर सैतालीस मिनट तक टीका कर सकते हैं। नेशनल गेम्स में मेडल जीतने वाले हुए सम्मानित, मिलेगी सरकारी नौकरी। गोवा में आयोजित सैंतीसवें नेशनल गेम्स में पदक विजेता बिहार के खिलाड़ियों और प्रशिक्षकों को बीते दिन बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के पाटलिपुत्र खेल परिसर में अंग वस्त्र और प्रतीक चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। बता दें कि जिन खिलाड़ियों के द्वारा पदक जीतकर गौरवान्वित किया गया है, उन्हें सरकार की ओर से मेडल लाओ नौकरी पाओ योजना के तहत सरकारी नौकरी भी दी जाएगी। वहीं इस पर खिलाड़ियों का अभिनंदन करते हुए कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय के द्वारा कहा गया कि नेशनल गेम्स में पदक जीतकर बिहार के खिलाड़ियों ने बिहार को गौरवान्वित किया है। पांच कांस्य और तीन रजत पदक के साथ कुल आठ पदक जीतकर बिहार के होनहार खिलाड़ियों ने बिहार का नाम रोशन किया है। सरकार बिहार में खेल और खिलाड़ियों के विकास के लिए हर संभव प्रयास कर रही है, जिसका परिणाम भी सामने आने लगा है। मिथिला विभूति पर्व समारोह में शामिल होंगी मैथिली ठाकुर। साहित्यिक और सांस्कृतिक महाकुंभ के रूप में मिथिला विभूति पर्व समारोह में बिहार की बेटी और राष्ट्रीय फलक पर अपनी आवाज की जादू बिखेरने वाली मैथिली ठाकुर शामिल होने के लिए दरभंगा आ रही है। बता दें कि यह कार्यक्रम विद्यापति सेवा संस्थान के द्वारा हर साल आयोजित किया जाता है। मालूम हो कि इस कार्यक्रम में मैथिली ठाकुर के अलावा मिथिला और मैथिली से जुड़े कई अन्य कलाकार भी शामिल होंगे। इस समारोह के बारे में विद्यापति सेवा संस्थान के महासचिव डॉक्टर बैद्यनाथ चौधरी बैजू के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस कार्यक्रम के तहत नई पीढ़ी को मिथिला की गौरवशाली और साहित्यिक विरासत से रूबरू कराने की कोशिश की जाएगी। इसी उद्देश्य से इस साल कार्यक्रम में मिथिल पेंटिंग व व्यंजन प्रदर्शनी के साथ ही साहित्य अकादमी दिल्ली व मैथिली अकादमी पटना के सौजन्य से आकर्षक पुस्तक मेला का भी आयोजन किया जाएगा। तेज हुई छठ महापर्व की तैयारियां, पटना डीएम ने घाटों का किया निरीक्षण। दिवाली का त्योहार खत्म हो चुका है, ऐसे में अब सभी को लोक आस्था महापर्व छठ पूजा का इंतजार है। बता दें कि छठ पूजा को लेकर तैयारियों में भी तेजी आ गई है। बीते दिन पटना डीएम चंद्रशेखर सिंह के द्वारा गाय घाट से लेकर दीदारगंज तक के घाटों का निरीक्षण किया गया और जरूरी दिशा निर्देश दिए गए। इस दौरान उन्होंने बताया कि हर साल की तुलना में इस साल छठ की तैयारियां और अच्छे तरीके से की जा रही है। पिछले साल की तुलना में इस साल गंगा का जलस्तर करीब तीन मीटर कम है, जिस वजह से संपर्क पथ सूखे हुए और घाट अच्छी तरह से निकले हैं। जिला प्रशासन की ओर से लगातार छठ घाटों की तैयारियों पर नजर रखी जा रही। उन्होंने कहा कि घाटों पर बैरिकेटिंग की जा रही, वॉच टावर के साथ लाइट की भी व्यवस्था की जा रही है। नियंत्रण कक्ष, शौचालय, पेयजल की व्यवस्था और मेडिकल कैंप के लिए स्थल निर्धारित किया गया है। बड़े घाटों पर शेड का निर्माण कराया जाएगा। सभी घाटों पर अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति होगी। सीसीटीवी कैमरे लगाए जाएंगे। पुलिस विभाग अब डाक के माध्यम से भेजेगी पत्र। एडीजी पुलिस मुख्यालय जितेंद्र सिंह गंगवार के द्वारा बीते दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर यह जानकारी दी गई है कि अब डाक विभाग के द्वारा पुलिस विभाग का भी डाक भेजा जाएगा। ऐसे में डाक ले जाने में फंसे पुलिस बल जिनकी संख्या कम से कम एक हजार है, उन्हें अपराध नियंत्रण एवं विधि व्यवस्था में लगाया जाएगा। उन्होंने कहा कि केवल अति महत्वपूर्ण होने पर ही पुलिसकर्मी के द्वारा डाक भेजा जाएगा, अन्यथा नहीं। इसको लेकर बिहार के डीजीपी आर एस भट्टी के द्वारा डाक विभाग से बातचीत कर एमओयू साइन कर ली गई है। उन्होंने कहा कि अमूमन देखा जाए तो छह करोड़ रुपए लगभग प्रतिवर्ष डाक में व्यय होता है, लेकिन अगर पुलिस विभाग का पत्र डाक के माध्यम से भेजा जाए तो खर्च लगभग सालाना एक करोड़ में ही संभव हो जाएगा। प्रतिवर्ष लगभग ढाई लाख पत्र पुलिस विभाग के द्वारा भेजा जाता है, लेकिन अब यही काम डाक विभाग के द्वारा कराया जाएगा, जिससे पैसे की काफी बचत होगी और साथ ही साथ पुलिसकर्मियों का भी बल थाने में बढ़ेगा। kaimur जिले में तालाब में डूबने से पांच बच्चों की मौत पर सीएम नीतीश ने व्यक्त की संवेदना। kaimur जिले में तालाब में डूबने से पांच बच्चों की मौत पर बिहार के मुख्यमंत्री के द्वारा गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा kaimur जिले के रामपुर प्रखंड के धौपोखर गांव में तालाब में डूबने से पांच बच्चों की हुई मौत पर गहरी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। मुख्यमंत्री के द्वारा कहा गया कि दुख की इस घड़ी में वे पीड़ित परिवारों के साथ है। बता दें कि मुख्यमंत्री के द्वारा मृतक के परिजनों को चार चार लाख रुपए अनुग्रह अनुदान अविलंब देने का निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि तालाब में नहाने के दौरान पांच बच्चों की डूबने से मौत हुई है। मरने वालों में चार लड़के और एक लड़की शामिल है। बच्चों के परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। इलाके में अफरा तफरी का माहौल है। मालूम हो कि घटना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस के द्वारा शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। बीसीए पास चाय वाली जॉब छोड़ दूसरों को दे रही रोजगार। इन दिनों ज्ञान और शांति की धरती बोधगया में बीसीए चाय वाली की धूम मची हुई है। दरअसल बीसीए चाय वाली अपनी चंडीगढ़ की जॉब छोड़कर अब दूसरों को रोजगार देने का काम कर रही। हम बात कर रहे हैं स्वीटी राज की, जो बीते दस अक्टूबर को बोधगया के नोड वन में निकट बस स्टैंड के पास ही रिबॉर्न टी पॉइंट खोला है। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अभी तक उन्होंने अपने स्टॉल से महीने में चालीस हजार रुपए की चाय बेच लेती है। मालूम हो कि स्वीटी राज के द्वारा वर्ष दो हजार सोलह में गया कॉलेज से बीसीए की डिग्री हासिल की गई थी और फिर patna में कुछ महीने तक मामूली सैलरी पर साधारण सा जॉब किया गया। मन नहीं भरा तो चंडीगढ़ में कुछ वर्षों तक जॉब की। इसके बाद सरकारी नौकरी की भी तैयारी की, पर तीन बार रिजेक्ट हो गई। ऐसे में अब जॉब लेने वाली नहीं, जॉब देने वाली बनना चाहती है। स्वीटी राज का कहना है कि उनके पेरेंट्स कहते हैं कि कुछ भी करो पर अच्छा करो, अपना करो। सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के तहत पाएं इतने रुपए। बिहार सरकार के द्वारा सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना की शुरुआत की गई है, जिसका उद्देश्य वृद्ध, दिव्यांग तथा विधवा महिलाओं को आर्थिक सहायता के माध्यम से सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना है। ऐसे में वो लोग जो इस पेंशन योजना का लाभ उठाना चाहते हैं, वह अपने प्रखंड के आर काउंटर से आवेदन प्राप्त कर सकते हैं। मालूम हो कि पेंशन राशि का भुगतान डीबीटी के माध्यम से उनके बैंक खातों में किया जाता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आवेदन के लिए दो passport size photo, Aadhaar card एवं मतदाता पहचान पत्र की छाया प्रति, बैंक खाता की छाया प्रति जिसमें बैंक खाता संख्या स्पष्ट रूप से प्रदर्शित हो एवं दिव्यांगता प्रमाण पत्र की छाया प्रति अनिवार्य है। मालूम हो कि इस योजना के अंतर्गत राज्य के अठारह वर्ष या उससे अधिक आयु की वैसी विधवा महिलाएं जिनकी वार्षिक आय साठ हजार रुपए से कम हो या बीपीएल परिवार की हो, उनको चार सौ रुपए प्रति माह की दर से पेंशन दी जाती है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए अपने जिला के सहायक निदेशक, जिला सामाजिक सुरक्षा कोषांग या अनुमंडल स्थित बुनियाद केंद्र या संबंधित प्रखंड विकास पदाधिकारी के कार्यालय से संपर्क करें या टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य तीन चार पाँच छह दो छह दो से भी संपर्क कर सकते हैं। राज्य में पछुआ हवा ने बढ़ाई ठंड। बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में अब प्रदेश की हवा भी प्रदूषित होने लगी है। खासकर राजधानी patna के वायु में प्रदूषण की मात्रा बढ़ी हुई है। इन दिनों प्रदेश के तापमान में कमी देखी जा रही। सुबह और शाम को लोगों को ठंड का एहसास होने लगा है। खासकर ग्रामीण इलाकों में लोगों को ठंड का एहसास हो रहा। विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार सुबह शाम लोगों को हल्की ठंड का एहसास हो रहा, लेकिन दिन में सूरज गर्माहट दे रहा है। कई शहरों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में भी गिरावट आई है। दिवाली की रात ठंड ने लोगों को सताया। विभाग की तरफ से बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में अचानक से तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में हल्के स्तर का कोहरा अगले पांच दिनों तक एवं गया जिलों के मध्यम स्तर का कोहरा अगले तीन दिनों तक छाए रहने का अनुमान जारी किया गया है। प्रदेश में मौसम का मिजाज शुष्क बने रहने वाला है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे रोहिणी भाटे के बारे में। रोहिणी भाटे का जन्म आज ही के दिन 1924 में हुआ था। यह भारत में सबसे वरिष्ठ कथक नृत्य प्रतिपादकों में से एक थी, जो इस भारतीय शास्त्रीय नृत्य के कलाकार, शिक्षक, लेखक, शोधकर्ता और आलोचक के रूप में विकसित हुई। अपने करियर के दौरान उन्हें कई सम्मानों से सम्मानित किया गया, जैसे संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार और कालिदास सम्मान। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में वे अपने ज्ञान के कारण वह अक्सर अपने नृत्य रचनाओं के लिए संगीत तैयार करती है। समीक्षक सुनील कोठारी के अनुसार विजया मेहता द्वारा निर्देशित शकुंतला के लिए उनकी कोरियोग्राफी उल्लेखनीय है। अपने सीखने की विभिन्न परिस्थितियों, भौगोलिक, बौद्धिक, अस्थायी आदि के कारण रोहिणी अपने संगीत और बौद्धिक हितों को लागू करते हुए कथक में स्वतंत्र रूप से प्रयोग कर सकती थी। रोहिणी भाटे ने उन्नीस सौ सैंतालीस में पुणे में नृत्य भारती कथक नृत्य अकादमी की स्थापना की। रोहिणी भाटे ने मराठी में कई किताबें लिखी, जिनमें उनकी आत्मकथा माझी नृत्य साधना, ईसा डोरा डंकन की आत्मकथा का अनुवाद मी ईसा डोरा और संगीत और नृत्य के संस्कृत मैनुअल अभिनय दर्पण का एक संपादित संस्करण जिसे कथक दर्पण दीपिका कहा जाता है शामिल है। उन्होंने कथक पर कई पत्र भी लिखे। दो हज़ार दो में उन्होंने टाइम एंड स्पेस नामक एक जर्मन डॉक्यूमेंट्री फिल्म में खुद की भूमिका निभाई। उनके काम पर डॉक्यूमेंट्री फिल्में बन चुकी हैं।
भारी मात्रा में प्रतिबंधित हजारों बोतल कफ सिरप किया जब्त। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। बता दें कि ताजा मामला बांका के भागलपुर हसडीहा मुख्य मार्ग झारखंड बॉर्डर स्थित भलजोर चेकपोस्ट के समीप का है, जहां वाहन जांच के दौरान मिनी कंटेनर से कोडिन युक्त प्रतिबंधित कफ सिरप का चौबीस हजार एक सौ साठ बोतल को जब्त किया गया है और साथ ही एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान दीपक कुमार के रूप में की गई है, जो इस कंटेनर को रांची से purnea लेकर जा रहा था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शराब नहीं मिलने से नशा करने के एक तरकीब को आजमाते हुए कफ सिरप का इस्तेमाल करते हैं, जिसको लेकर तस्कर भी भारी मात्रा में कोडीन युक्त कफ सिरप का तस्करी कर रहे हैं। अग्निवीर सेना बहाली के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में हो रही परेशानी तो करे ये काम। दानापुर में 23 नवंबर से क्षेत्रीय सेना बहाली की रैली शुरू हो रही है। इसको लेकर दानापुर भर्ती निदेशक कर्नल मेहता के आलोक में शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को उनके प्रवेश पत्र पंजीकृत ईमेल आईडी पर भेज दिए गए हैं। ऐसे में वे अभ्यर्थी जिनको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में परेशानी का सामना करना पड़ रहा, वह उम्मीदवार दानापुर सेना भर्ती रैली मुख्यालय से सुबह दस बजे से लेकर दोपहर एक बजे तक संपर्क कर सकते हैं। बता दें कि इस रैली में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को किसी तरह की कोई परेशानी न हो, इसको लेकर सेना भर्ती मुख्यालय के द्वारा हर संभव मदद करने की तैयारी की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस भर्ती रैली में उम्मीदवार को ऑनलाइन जनरेट किए गए रंगीन प्रवेश पत्र लाना अनिवार्य है, क्योंकि इसके बिना किसी भी उम्मीदवार को रैली में प्रवेश करने की अनुमति नहीं मिलेगी। मालूम हो कि सेना भर्ती रैली में सात जिलों के अभ्यर्थी भाग लेंगे, जिसमें siwan, saran, गोपालगंज, vaishali, patna, बक्सर और भोजपुर जिला शामिल है। patna विश्वविद्यालय भूमिगत मेट्रो स्टेशन पर यात्रियों को मिलेगी ये सुविधाएं। patna मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के तहत तैयार हो रहे patna विश्वविद्यालय भूमिगत मेट्रो स्टेशन पर यात्रियों को कई सुविधाएं मिलने वाली है, जिसके तहत स्टेशन में छह एस्केलेटर होंगे। लोगों के उपयोगों के लिए पांच सीढ़ियां होंगी। प्रवेश निकास द्वार दो तीन पर एक एस्केलेटर और एक सीढ़ी होगी। प्रवेश निकास द्वार एक पर एक सीढ़ी होगी। कानकोर्स लेवल से प्लेटफॉर्म लेवल पर आने जाने के लिए चार एस्केलेटर एवं दो सीढ़ियां होंगी। दिव्यांगजनों, बुजुर्गों एवं जरूरतमंदों के लिए प्रत्येक प्रवेश निकास द्वार पर तीन लिफ्ट होगी। आकस्मिक स्थिति से निपटने के लिए स्टेशन में तीन फायर निकास होंगे और फायरमैन के स्टेशन में प्रवेश के लिए एक अलग से प्रस्तावित सीढ़ी होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह स्टेशन 160 मीटर लंबा एवं जमीन से 16 मीटर नीचे होगा। लेवल एक पर कानकोर्स होगा, जहां यात्री केंद्रित सुविधाएं मिलेंगी। वहीं स्टेशन में तीन प्रवेश और निकास द्वार होंगे। मालूम हो कि इस मेट्रो स्टेशन के निर्माण होने से छात्रों को पढ़ाई के लिए आने जाने में सहूलियत मिलेगी और साथ ही लोगों को ट्रैफिक जाम से भी राहत मिलेगी। चिराग पासवान ने बताई 2020 में एनडीए छोड़ने की वजह। लोजपा रामविलास के मुखिया चिराग पासवान के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर यह खुलासा किया गया है कि वो वर्ष 2020 में किस वजह से एनडीए से अलग हुए थे। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि कुछ लोग कई बार मुझसे सवाल करते हैं कि 2020 में आपने एनडीए से अलग चुनाव लड़ने का निर्णय क्यों लिया। इसके दो कारण थे। पहला, मुझे तब भी यकीन था कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बिहार का विकास संभव नहीं था और दूसरा ये कि जिस तरह नीतीश कुमार जी ने मेरे पिता का अपमान किया था उसे कोई पुत्र सह नहीं सकता था।
मैं उस व्यक्तिगत पीड़ा को अपने अंदर ही समेटे रखना चाहता था, लेकिन तेलंगाना में आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने इस बात का जिक्र मंच से किया तो मुझे लगता है कि मैं साथियों के उस प्रश्न का जवाब अब देने की स्थिति में हूँ। मैं आभारी हूँ कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने बात का सार्वजनिक करते हुए याद किया कैसे राज्यसभा चुनाव के वक्त मुख्यमंत्री जी ने हम लोगों के साथ सामंती व्यवहार किया था। एक पुत्र के लिए पिता के आदर सम्मान से बढ़कर और क्या हो सकता है। मैंने एनडीए से अलग अकेले चुनाव लड़ने का संकल्प लिया क्योंकि मुझे नीतीश कुमार जी का नेतृत्व अस्वीकार था। मेरी पार्टी तोड़ने वालों ने सब कुछ जानते हुए स्वार्थवश मुझ पर आरोप लगाए कि उन्होंने पार्टी इसलिए तोड़ी क्योंकि वे नीतीश जी के साथ चुनाव लड़ना चाहते थे और मैंने ऐसा होने नहीं दिया। प्रशांत किशोर ने नीतीश और तेजस्वी यादव के विकास के दावों के खोले पोल। जन सुराज पदयात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने नीतीश और तेजस्वी यादव के विकास के दावों की पोल खोलते हुए समाज के लोगों से अपील की कि नेताओं से आप कोई अपेक्षा न करें। प्रशांत किशोर ने कहा कि नेताओं से आप क्या अपेक्षा करते हैं। तेजस्वी यादव जैसा लोग चाहते हैं कि समाज में लोग एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहे। समाज अगर पिछड़ा रहेगा तभी न जाकर नौवीं पास आदमी को लोग अपना नेता मानेंगे। बिहार में जो आदमी शर्ट के ऊपर गंजी पहन लिया तो लोगों को लगता है कि वह जमीनी नेता है, भले उसको भाषा और विषय का ज्ञान नहीं हो। कोई पढ़ा लिखा आ जाए तो हम और आप बात करते हैं कि बिहार में नहीं चलेगा। आज देश में भ्रष्टाचार कहाँ नहीं है, नेता कहाँ झूठ नहीं बोल रहे। इसके बावजूद आज बिहार जैसी भयावह स्थिति देश के किसी दूसरे राज्य में नहीं है। क्या कोई तमिलनाडु, महाराष्ट्र, केरल जैसे राज्यों से बिहार में आकर मजदूरी कर रहा है? मगर बिहार के लोग जानवरों की तरह ट्रेन में लदकर भेड़ बकरी की तरह मजदूरी करने जा रहे हैं। इंग्लैंड के पूर्व कप्तान नासिर हुसैन ने भारतीय गेंदबाजों के किए तारीफ। विश्व कप 2023 में भारतीय टीम के गेंदबाजों ने बल्लेबाजों की नींद उड़ा दी है। वहीं अब भारतीय टीम के गेंदबाजों के शानदार प्रदर्शन को देखते हुए इंग्लैंड के पूर्व कप्तान नासिर हुसैन के द्वारा तारीफों के पुल बांधे गए हैं। उन्होंने स्टार स्पोर्ट्स से बातचीत करते हुए कहा कि भारत की मौजूदा बॉलिंग यूनिट सबसे बेस्ट बॉलिंग यूनिट है। मैंने इससे बेहतर भारतीय गेंदबाजी अटैक पहले कभी नहीं देखा है। भारत के लिए पहले भी कई दिग्गज गेंदबाज खेले हैं, लेकिन बतौर बॉलिंग यूनिट यह पांच गेंदबाज कमाल है। अगर आपको बुमराह विकेट नहीं दिला पाते हैं तो सिराज यह काम कर देते हैं। अगर सिराज यह काम नहीं कर पाते तो आपके पास मोहम्मद शमी मौजूद है। उन्होंने कहा कि अगर यह तीनों विकेट नहीं दिला पाते हैं तो आपके पास कुलदीप यादव और रविंद्र जडेजा के रूप में दो क्वालिटी स्पिनर्स मौजूद है जो बल्लेबाज को आउट कर देंगे। बल्लेबाजी में जैसे फैब फाइव होते हैं वैसे यह पांच गेंदबाजी में फैब फाइव हैं। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत तथा पाकिस्तान के विदेश सचिवों ने 2006 में नई दिल्ली में एंटी टेररिज्म मैकेनिज्म बनाने पर सहमति जताई। पूर्व केंद्रीय मंत्री एवं तृणमूल कांग्रेस के नेता अजीत पांजा का 2008 में निधन हुआ। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू का जन्म अठारह सौ नवासी में हुआ। भारत प्रसिद्ध हिंदी कवि बलवीर सिंह रंग का जन्म उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ। स्वतंत्र पार्टी के प्रमुख नेता और भारत में उदारवादी एवं मुक्त आर्थिक नीतियों के समर्थक पीलू मोदी का जन्म उन्नीस सौ छब्बीस में हुआ। भारत की क्रिकेट टीम के प्रथम टेस्ट कप्तान सी के नायडू का निधन उन्नीस में हुआ। प्रसिद्ध गौड़ीय वैष्णव गुरु तथा धर्म प्रचारक भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद का निधन उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ। भारत के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री लक्ष्मी चंद जैन का निधन 2010 में हुआ। प्रसिद्ध बाल साहित्यकार एवं संपादक हरिकृष्ण देव सरे का निधन 2013 में हुआ। आज के दिन को पूरे देश में बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे मनरेगा के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे मनरेगा के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि एक फर्जी website H T T P colon slash slash Rozgar Sevak dot O R G MNREGA की आधिकारिक वेबसाइट होने का दावा कर रहा है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह वेबसाइट भारत सरकार से संबद्ध नहीं है। मनरेगा की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash N R E G A dot N I C dot in slash है। इंस्टाग्राम में मिलेगा व्हाट्सएप जैसा फीचर। व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और फेसबुक की पेरेंट कंपनी मेटा के द्वारा इंस्टाग्राम पर एक नया फीचर दिया जाने वाला है जो व्हाट्सएप में पहले से मौजूद है। बता दें इस फीचर की मदद से इंस्टाग्राम पर मैसेज भेजने वाले को मालूम नहीं चलेगा कि आपने इंस्टाग्राम पर उसका मैसेज पढ़ा है या नहीं। मालूम हो कि बहुत जल्द इंस्टाग्राम पर read receipt feature roll out होने वाली है। ये फीचर इंस्टाग्राम यूजर्स को मिलने वाले डायरेक्ट मैसेज पर काम करेगा। आपको बता दें कि रीड रिसिप्ट मैसेज के जरिए इंस्टाग्राम यूजर्स को किसी को बताए बिना भेजे गए मैसेज को पढ़ने की अनुमति मिल जाएगी। यह फीचर व्हाट्सएप पर पहले से ही मौजूद है, जिसमें व्हाट्सएप रीड रिसिप्ट फीचर के एक्टिव होने पर मैसेज पढ़ने के बावजूद ब्लू टिक नहीं आता है। इंस्टाग्राम के सीईओ एडम मोसेरी ने अपने ब्रॉडकास्ट चैनल पर एक मैसेज में इस फीचर की घोषणा की। उन्होंने कहा कि कंपनी एक नए फीचर का परीक्षण कर रही है जो यूजर्स को अपने डायरेक्ट मैसेज में रीड रिसिप्ट ऑप्शन को बंद करने की सुविधा देगा। हालांकि यदि कोई यूजर यह सुनिश्चित करना चाहता है कि भेजने वाला जानता है कि मैसेज पढ़ा गया है तो वह रीड रिसिप्ट चालू रख सकता है। यह फीचर शुरू होने के बाद प्राइवेसी सेटिंग में मौजूद होगा। भारी गिरावट के साथ बंद हुए शेयर बाजार। बीते दिन कारोबारी सप्ताह के पहले दिन शेयर बाजार भारी गिरावट के साथ बंद हुए। एक तरफ जहां बीएसई पर सेंसेक्स 350 अंकों के गिरावट के साथ उनहत्तर हजार नौ सौ नौ दशमलव एक चार पर बंद हुआ, तो वहीं दूसरी ओर निफ्टी शून्य दशमलव चार चार फीसदी गिरकर उन्नीस हजार चार सौ उनतालीस दशमलव चार शून्य पर बंद हुआ। बता दें कि बीते दिन के ट्रेड में banking, IT, auto, pharma, FMCG, media, infra, oil and gas, health care, consumer durables sector के स्टॉक्स गिरावट के साथ बंद हुए, जबकि एनर्जी मेटल्स स्टॉक के शेयर तेजी के साथ बंद हुए। मालूम हो कि निफ्टी का मिड कैप इंडेक्स फ्लैट बंद हुआ है तो स्मॉल कैप इंडेक्स हरे निशान पर बंद हुआ। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सेंसेक्स के 30 शेयरों में 7 शेयर तेजी के साथ और 23 गिरकर बंद हुए। वहीं निफ्टी के 50 शेयरों में 14 शेयर तेजी के साथ और 36 गिरकर बंद हुए। प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में रोहित ऋषि को किस बैंक का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? Option A Punjab National Bank, option B Canara Bank, option C State Bank of India, option D Bank of Maharashtra.
इसका सही उत्तर है option D bank of Maharashtra. अगला सवाल, हाल ही में आईक्यू एयर के वर्ल्ड एयर क्वालिटी इंडेक्स में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन बना है? Option A Delhi, option B Shanghai, option C Tashkent, option D Moscow. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए दिल्ली। अगला सवाल, बिहार में भिखारी ठाकुर स्मृति पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है? ऑप्शन ए राजनीति विज्ञान, ऑप्शन बी साहित्य, ऑप्शन सी रंगमंच और लोक कला, ऑप्शन डी समालोचना। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रंगमंच और लोक कला। अगला सवाल, बिहार में सेंट्रल फ्यूल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है? Option A Gaya, option B muzaffarpur, option C Hajipur, option D patna. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी patna. अगला सवाल, बिहार के किस जिले में फिजिकल मॉडलिंग सेंटर बनाया जा रहा है? Option A patna, option B supaul, option C madhubani, option D Bhagalpur. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी supaul. बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सीमा कुमारी, विवेक मिश्रा, राजू यादव, चंद्रदीप, कस्तूरी शर्मा, अतीक खान, गोनर शर्मा, सदुल्लाह पलवी, मंटू कुमार, राजीव कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, अंकित राजपूत, अनवर करीम खान, उमेश ऋषिदेव, अशोक कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज बाल दिवस पर आप बच्चों को क्या संदेश देना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देखना चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।